Hello friends, welcome back to my channel. चलिए आज हम बनाएंगे एक कटोरी सूजी और एक कच्चे आलू का बहुत ही टेस्टी नाश्ता, जिसको आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं और जब भी आपको भूख लगे आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। और ये खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, बनाना बहुत ही आसान है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। तो सबसे पहले यहाँ पे हम एक बाउल में सूजी डाल देंगे और जिस कटोरी में हमने सूजी ली है उस कटोरी में हम दही ले लेंगे। तो यहाँ पे हम आधी कटोरी दही ले लेंगे और इसमें अब हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। और जिस कटोरी में हमने दही लिया था उसी में मैंने पानी ले लिया है, पानी डाल देंगे और पानी डालकर अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। तो इसमें मैंने सारा पानी एक साथ नहीं डाला, थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम पानी डालेंगे और इसका हम बैटर बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए इसमें हम थोड़ा सा पानी और डाल देंगे और डालकर इसको हम एक बार फिर से मिला लेंगे। तो चलिए इसमें अब हम नमक डालेंगे। तो चलिए स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे। थोड़ी सी इसमें हम लाल मिर्ची डाल देंगे और थोड़े से इसमें हम धनिया पाउडर डाल देंगे और साथ ही इसमें हम थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे और थोड़ी सी इसमें हम काली मिर्ची डाल देंगे और साथ ही इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और पानी डालकर इसको हम अच्छी तरह से फिर से मिला लेंगे। अगर आपको बच्चों के टिफ़िन के लिए कोई भी रेसिपी नहीं सूझ रही तो आप सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट में इसको बच्चों को बनाकर दे सकते हैं और ये खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। तो चलिए बैटर हमारा बनकर तैयार है। तो प्लेट ले लेंगे, कवर कर देंगे और कवर करके इसको हम दस मिनट तक साइड पे छोड़ देंगे। और अब हम यहाँ पे प्लेट लेंगे और साथ ही यहाँ पे हम कद्दूकस ले लेंगे और बिल्कुल बारीक वाली साइड से हम आलू कद्दूकस कर लेंगे। बारीक वाली साइड से कद्दूकस करने से हमारा जो आलू है वो सूजी में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। तो सारा आलू हम इसी तरह से बारीक वाली साइड से कद्दूकस करेंगे। तो इसी तरह से हम आलू कद्दूकस कर लेंगे और कद्दूकस करने के बाद यहाँ पे हम बाउल ले लेंगे और बाउल में हमने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल दिया है और हमने जो आलू कद्दूकस किया है इसमें डाल देंगे। इस तरह से हमारा जो आलू है वो काला भी नहीं होगा और अच्छी तरह से पानी में साफ़ भी हो जाएगा। हाथों से मसलते हुए आलू को हम साफ़ कर लेंगे और 10 मिनट के बाद हम चेक करेंगे हमारी सूजी जो है वो देखिए अच्छी तरह से फूल चुकी है। तो इसके लिए अब हम तड़का तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा घी गरम कर लेंगे, इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे और साथ ही थोड़ी सी इसमें हम राई डाल देंगे और डालकर हम अच्छी तरह से इसको हम तड़क लेंगे। तो ये लीजिए, इसके लिए हमारा तड़का बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए इसको हम सूजी में डाल देंगे। सूजी में डालने से इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आता है, तो आप इसको इसमें ज़रूर डालें।
तो चलिए इसमें अब हमने जो आलू कद्दूकस करके लिया था, इसमें हमने सारा पानी निकाल दिया है और इसको हम इस तरह से सूजी में डाल देंगे। और ये नाश्ता बिल्कुल ही अलग तरीके का नाश्ता है जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। और थोड़ा सा इसमें मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है और पानी डालकर इसको हम मिला लेंगे। तो ये देखिए बैटर हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम एक तवा ले लेंगे और तवे को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे और इसको हम घी के साथ ग्रीस कर लेंगे। तो तवे को ग्रीस करने के बाद हमने जो बैटर तैयार किया है इसके ऊपर डाल देंगे। तो इसको आप पैनकेक भी बोल सकते हैं और इसको आप सूजी और आलू का चीला भी बोल सकते हैं। तो तवे के ऊपर मैंने एक साथ यहाँ पे तीन चीले डाल दिए बनने के लिए और इसको हम नीचे से पकने देंगे। तो चलिए इनकी अब हम साइड चेंज करेंगे। और ये देखिए साइड चेंज करने के बाद ये नीचे से अच्छी तरह से पक चुके हैं और इनको हम ऊपर से इस तरह से प्रेस कर लेंगे ताकि ये नीचे से भी अच्छी तरह से पक जाएं। तो चलिए एक बार फिर से हम इनकी साइड चेंज करेंगे। तो ये देखिए दोनों साइड से हमारे आलू और सूजी के चीले बनकर तैयार हो चुके हैं। तो चलिए इनको हम उतार लेंगे और बाकी के चीले भी हम इस तरह से बनाकर तैयार करेंगे। तो ये लीजिए सारे चीले मैंने यहाँ पे बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो ये लीजिए तैयार है हमारा सूजी और कच्चे आलू का बहुत ही टेस्टी नाश्ता जो खाने में बहुत टेस्टी बना है। तो आप भी कीजिए ट्राई, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।